हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चानल समक्षास फूड वर्ड आज हम लोग देखने वाले हैं पाइनापल प्रॉप्स कीक तो चलिए इस केक के साथ शिरुवात करते हैं पहले हम लोग यहाँ पे वनिला बेस ले लेंगे हम लोग उस पे सुगर शिरुप डालेंगे शिगर शिरुप डालने के बाद हम लोग यहाँ पे क्रीम डालेंगे क्रीम में पाइनापल क्रश डालेंगे और क्रश को डालने के बाद उसको अच्छे से स्प्रेड करेंगे spread करने के बाद यही process आपको दोरानी है if you repeat this process you have to repeat it and आपको तब तक repeat करनी है जब तक कि आपकी जो पूरी slice है उसमें किना लग जाए जतनी है अपने slice काटी थी उतने बार आपको यह process करनी है and अभी हम लो यहाँ पे finishing कर रहे हैं finishing करने के बाद crumb coating करेंगे करम कोटिंग के बाद हम लोग आपे blue cream लगाएंगे blue cream को मैंने अच्छे से लगा लिया है and अभी हम लोग इस blue cream की finishing कर लेंगे blue cream की finishing करने के बाद हम लोग इस पे dripping करेंगे so dripping जो हम यलो कला के कर रही हूँ तो यह है neutral gel जिसको आप cake shop से खरीज सकते है इसको कैसे बनाना होता है वो box आता है आपको इसको open करना है एक bowl में one spoon ले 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 दाना है और one spoon इतना water डालना है water डालने के बाद one drop of gel color डाल सकते है अप लोग अगर आपके पास नहीं है तो three drops of liquid color डाले उसमें और उसको mix करें जब तक उसके crumbs break ना हो जाए and crumbs break होने के बाद आपको इसको इस पे डालना है piping bag में डालने के बाद तो piping bag में डालने के बाद आपको इसको drip करना है just and आप दे नहीं करें सकते हमारी design कितनी सुन्दर आई है and यह सब हो जाने के बाद हम लोग यहां पर कर रहे हैं हमारी nozzle की design इस nozzle से मैं अने design की है and अभी हम लोग roast head निकालेंगे तो rose head इस nozzle से हमने किया है तो अभी हम लोगadt बना दिया है and अभी हम लोगह अपने cake kinda ready कर लेंगे इस प कैसा रगा आप मेरा के कमेंट में जरूरूरूरू